कि totalization किसे कहते हैं यह देखता कैसा है इसके अलग-अलग components क्या-क्या है तो सरुप्धम मैं आपको इसका परिचाय कराते हुए यह कहूंगा कि यह परकार का यह के सर्विक्षंड equipment है सर्वे एक्व्फमेंट है सर्वेक्षंड यंत्र होता है जिसमें थ्योड लाइट होती है जो electronic digital measurement के टक्नीक से लाइस होती है electronic digital electronic distance measurement जो टक्नीक है इसमें विना ही आपको चान पर पहुंचे आपको distance के अपको किया है कि हमाई पास जो चर्चा कीया है कि स्विक्षा अब कि deportiva रेन एक भाद आ हैं आप या तो जरीब से छरीब करते थे तो फिर आप तेप का सहरा लेते थे दुनरी के में आपको वहां तक टेप या जरीब को फैला करके पहुंचना पड़ता था उसके बाद आप दोनों पर रिडिंग ले पाते थे मसलन अगर आप जरीब का इस्तमाल कर रहे हो तो उसमें लगी टैलीज को आप पढ़ते थे लिंक्स को जोडते थे करते थे तब आप डिस्टेंस मेजर कर पाते थे ठीक उसी प्रकार जब आप टेप का इस्तमाल कर रहे थे तो उसमें भी यह चीजें हमें फॉलो करनी पड़ते थी कि पूरी दूरी पर हमने टेप फैलाया फिर उसमें आ रही रिडिंग नोट किया पढ़ा तब जाकर के हमें इसमें आपको कोई ऐसी फीजिकल वस्तु फैलाने की ज़रुवत नहीं है जिस पर आपको रेडिंग मिले यह एक अप्टिकल मेथड है जो आपको डिस्टेंस मेजर करके दे देता है पता चल जाता है तो इसमें जो आपका टोटल स्टेशन एक्विप्मेंट है इसमें सेट अप से ही सारी रेडिंग ले सकते हो मतलब आपको बार बार आपना जो इंस्ट्रुमेंट का स्टेशन है उसको चेंज करने क्या आउशकता नहीं पड़ती इसे समय की बज़त होती है डेटा में की रेसी आती है और रेफरेंस पॉइंट बार बार बदलने से भी कई ब आपका डिस्टेंस अगर मेजर कर लिया तो एरिया कैलकुलेट कर लेता है इसमें जो ऑन बोर्ड कंप्यूटर होता है या जो कह लिए जो मैक्रो प्रोसेसर होता है और उसके साथ ही साथ यह बेरिंग से यानि की एंगल दिशा भी आसानी से बता पाता है अब देखिए यह इधर से जब आप विव देख रहे होंगे तो कैसा दिखेगा यह अबजेक्ट पीस आपको इस तरह नजर आएगा और यह जो आपका है फोक्सिंग स्क्रू है इसके साथ आप माइक्रो एजस्मेंट कर सकते हैं लेफ्ट और राइट इसको फूट स्क्रू बोलते हैं जिसस कुछ हद तक आपके मुबाइल की तरह ही इसके सारे मेन्यू ऑप्शन दिए हुए हैं आप इसके की पैड्स आप देख पा रहे हैं इसी के मदद से हम इसको करते हैं इससे डिस्टेंस और बेरिंग को मेजर करते हैं ट्राइपॉड पर इसको लगाया जाता है यहां पर रेख्टर कहां लगा होता है जैसे अगर माल लीजे कि स्टेशन ए और बी के बीच में आपको डिस्टेंस मेजर करना है अपने यह टोटल इस्टेशन जो एक्कूपमेंट हमारा है वह आपने सेटप कर रखा इस्टेशन ए पर तो इस्टेशन बी पर आप यह आपने में समय लगेगा उसको यह आनबोर्ड कंप्यूटर या मैक्रो प्रोसेसर कल्किलेट करता है जिसके आधार पर आपको एकुरेट दूरी का अंदाजा दे देता है उसके बारे में जानकारी दे देता है इसमें एक बहतरीन बात यह भी है कि स्लोपिंग डिस्टेंस क उस पर ही यह रीडिंग आती है इसमें तो चित्र कैसा दिखता है आप यह देख पा रहे हैं अभी हमें एक लाइन डाइग्राम से आपको इसके अलग-अलग हिंसों के बारे में बता देते हैं देखें हम इस लेक्चर में हम इसके ऑपरेशन के बारे में नहीं पढ़ेंग होता है आप जो होती है उसके साथ एक लेजर जनरेटर होता है Called who CheINA है विए और ग्लेटर करना थे हम और आफसके आती है तो उसके आने और जाने में जो समय लगता है उसी के आधार पर onboard computer आपको exact distance का आंकडा दे देता है drives होती है इसमें data को record करने के लिए drives लगी होती है trigger keys होती है धेर सारे keypads होती है foot screw का काम क्या है देखे foot screw यहाँ पर है जिसको leveling screw बोलते है leveling screw का काम यह है कि हमारा object क्या हो हमेशा ही उसकी जो vertical axis हो हमारे earth का जो horizontal plane है उस पे perpendicular हो सरविक्षाण वाले में हमने इसको बहुत अच्छे से पढ़ा है horizontal axis बिल्कुल parallel हो हमारे horizontal plane के horizontal plane से मतलब यह है कि हमारे जो पृत्वी का सत्ह है उसके वो parallel हो अगर हमारा यह अगर परफेक्टली इसको station करना है हमारे total station device को अब इसमें Bluetooth antenna लगा होता है Bluetooth जैसे यहाँ पर आप देखे यह यह जो यहाँ पर दिख रहा है यह Bluetooth antenna है कई बारी इसको remote से भी operate कर सकते हैं तो इसलिए Bluetooth antenna वो remote Bluetooth के वाया Bluetooth जुड़ा होता है तो इसको हम उसके लिए Bluetooth भी होता है positioning के लिए कि जिस station से हमें distance measure करना है या कोई direction measure करना है तो उस particular जगे पर हमारा device stationed है या नहीं वो plumb off से हम ले उसका measurement मतलब उसका निर्धारण करते हैं तो यहाँ पर एक optical plummet होता है वो laser beam नीचे direct कर देता है तो सीधे-सीधे आपको पता चल जाता है कि आपका जो यह equipment है वो stationed है सही जगा या नहीं सही नहीं है उसको आप फिर कर पाते हैं यहाँ पर एक connector होता है connecting port होता है जिससे आप on board computer को अपने personal computer से जोड़ करके इस से data आप copy कर सकते हैं इसके कुछ features के बारे मैं बात कर लेते हैं features क्या है कि लगभग सारे survey work मोटे मोटे सारे survey work पहले तो 3 axis में data को read करता है जो reference हम लेते हैं जैसे इसके पहले अगर हम बात कर रहे थे मालीजे हम उसकी auto level की बात कर रहे थे तो auto level में क्या कर रहे थे हम किसी भी benchmark अगर मालीजे यहां पर benchmark था तो हम इसका benchmark अगर मालीजे 100 meter था from sea level तो हम इस पे से reading लेना शुरू करते थ आगे का सब station जो भी होता था सब के height को हम measure कर लेते थे मतलब यह back site लिया अगर मालीजे 2 meter आया तो हम माल लेते थे कि जो line of collimation है वो 102 meter पर है तो हम इसके आधार पर हम बाकी stations यानि कि इस सभी stations का हम elevation निरधारत कर लेते थे यह क्या है यह actual में सिर्फ height वाला component यानि vertical component को ह भी ले रहा है लेकिन जब हम बात कर रहे होंगे टोटल station की तो टोटल station में यह तीन axis में x y और z यह तीनो axis में reference point fix करता है मतलब जो back site आती है वो किसी ऐसे station की आती है जिसका आपको तीनो axis मतलब latitude, longitude और vertical height या elevation तीनो नोन होता है उसको यह reference पर ले करके फिर हम इसके माध हमें तीनों ही चीजे मिलती है मतलब horizontal distance और vertical distance दोनों मिल जाती है और bearing के लिए हम fix कर लेते हैं तो अमोमन हमाई पास serve action में तीन ही चीजे हम मोटे मोटे measure करते हैं मतलब लंबाई या दूरी, उचाई या गहराई, दिशा मतलब कि हम उसमें जो भी हमारे bearings है उसका measurement करते हैं तो ये तीनों ही चीजे बड़े आसानी से इसमें total station में ये कही equipment के साथ किया जा सकता है, इसमें electronic distance measurement system है, मतलब कुछ जो physical over-road होते हैं वो इसके लिए बहुत माहिने नहीं देखते हैं, मसलन अगर station A यहाँ पर है और station B यहाँ पर है और इन दोनों के बीच में कोई एक इन दोनों के बीच में जो distance होगी वो हमें आसानी से जो भी x distance है वो हमें देख जाएगी, दूसरा है इसके throttle light का जो magnification है, मतलब जूम पावर है, वो लगवक 30x है, 30 गुना जो है, यह जूम कर सकता है, तो इसका दूरी जादा है, laser plummet होता है, तो plumbab की ज़रूरत नहीं हो है, servixion करना है, तो laser plummet की मदद से हम उसको कर लेते हैं, यह fast और convenient है, जो कि बार-बार हमें इसका setup change नहीं करना है, position change नहीं करना है, इसलिए यह बहुत ही दूरूद गती से काम करता है, convenient है, मतलब दो लोग, तीन लोग मिल करके इसके साथ servixion कर सकते हैं, यह आसान है, इस पर high resolution के LCD screen लगी होती है, मतलब दीन के समय में, जब धूप हो, आप मुमन आप दीन के समय में बाहर काम करेंगे, तो जो screen है, reading लेने में कई बारी तकलीफ होती है, मतलब, अगर आप कोई vernier theodolite का इस्तमाल कर रहे हैं, तो उसमें जो reading होती है, जो seconds में आती है, उसको ले reading मतलब अंको में लिख करके प्रदर्सीद होती है, तो यहाँ पर error का बहुत कम chances है, इसमें जो upload और transfer कर सकते हैं, जो भी onboard data है, मतलब जो जब आप सर्वेक्षण कर रहे हों, आपके equipment में जो भी data collect होता है, उसको onboard data बोलते हैं, उसको कहीं आप upload कर सकते हैं, या transfer कर सकते हैं अपने PC में और इस raw data की editing भी आप कर पाते हैं, तो यह मोटे मोटे आपके पास features थे total station के, अब types of total stations पर हम चर्चा कर लेते हैं, पहला manual total station था, जिसमें क्या होता था, कि सिर्फ bearing automatically उसमें angle जो है screen पर प्रदर्सीत होती थी, बाकि horizontal और vertical angles जो होते हैं, वो क्या होता था, आपको horizontal और vertical angle measure करने पड़ते थे, सिर्फ आपको horizontal distance होता था, वो electronically या कह लिजे, automatically लिया जाता था, देखे, sloping distance के बात मैं एक बार आप से कहलू, देखे, अगर यह setup कुछ ही तरीके से लगा है, यहाँ पर station A है, station B यहाँ पर है, यह reflector का position है, जिसकी height h है, तो आपको यह reflector की height पता है, उसके साथ ही साथ, जब आपने total station equipment अपना यहाँ पर लगाया, तो इसमें जो आपका theodolight था, कुछ इस तरीके से होएगा, तो यह आप, इस reflector को ही यहाँ पर देखेंगे, तो आपका actual horizontal distance तो यह वाला है, या कह लिजे, जो horizontal distance है, वो यह है, बट यह sloping distance है slope है, slope distance, तो इससे जो निकलता है, वो horizontal distance आपको मिल जाता है, अब बात करते हैं, semi-automatic total station का, इसमें थोड़ा सा improvement था, horizontal angle और जो आपका sloping distance था, वो, sorry, horizontal angle आपको manually लेना पड़ता था, और बाके slope distance और vertical angle, यह automatically हमारा total station calculate करके आपको दे देता था, screen page की reading आ जाती थी, तो यह हमें समझने की जूरूरत है, कि manual में क्या होता था, horizontal और vertical angle दोनों ही हमें manually calculate करना पड़ता था, लेकिन जब आप semi-automatic, semi-automatic totalization की बात करेंगे, तो वहाँ पर आपको horizontal angle ही आपको manually calculate करने की जूरूरत है, जो vertical angle है, वो, आपके screen पर electronically calculated आ जाता है, बात कर लेते हैं, automatic total station की, automatic total station ही आज के समय में ज्यादा तर use हो रहा है, इसमें सारे ही, horizontal angle, vertical angle और sloping distance, तीनों ही automatically हमारे screen पर प्रदर्सीत होती है, इसमें coordinate information ही मिलता है, coordinate information वही जो मैं आपको बता रहा था, x, y और z के term में, अगर z height है, तो यह vertical distance बता देता है, यह horizontal distance बता देता है, तो कहने का आशा ही है, कि जो automatic total station है, उसमें horizontal angle, vertical angle और sloping distance, तीनों ही, automatically हमें calculated, उसके onboard computer तारा calculate करके screen पर प्रदर्सीत कर दिया जाता है, यह सारे data है, आप चाहें तो उसके, जो खुद के memory है, आपके total station की device की, उसमें भी store होता है, कोई external drive पर भी आप लेना चाहे वो भी कर सकते हैं, अब EDM के principle पर बात कर लेते हैं, EDM क्या था, हमने बताया था, electronic distance measurement system होता है, यह electronically कैसे कोई distance को measure करता है, देखे, यह इस चेतर के माध्यम से आप देख पाएंगे, यहाँ पर हमारा tripod पर total station लगा हुआ है, जिसमें एक theodolite है, जो EDM से last है, यह हमारा, आ यहाँ पर हमने कुछ ही इस तरीके से है, आप समझ लीजे, वोगर मैं यहाँ पर बताऊं, तो कुछ ही इस तरीके से है, यहाँ पर हमारा total station stationed है, positioned है, और यहाँ पर reflector लगा हुआ है, तो यह vertical distance भी जो यह है, हमारा plane के बीच में, यह आपको यहाँ पर clearly visible हो रहा, height में जो microwave generator होता है, वो एक wave को generate करता है, जो travel करती है, यहाँ तक आती है, फिर इसके बाद यह वापस आती है, और यह device उसको receive करता है, इसके आने और जाने में जो time लगता है, उसी के आधार पर onboard computer, यह कह लिजे microprocessor, इसके distance को estimate कर पाता है, map पाता है, यह कुछ इस तरीके से कोई भी हमारा signal है, वो waveform में ही जाता है, तो यह एक cyclic wave है, जो यहाँ पर दिखा दिया मैंने, कि ऐसे ही वो travel करता है, without interference, यह reflector से reflect होता है, वापस आता है, और इसी के आने और जाने के बीच में, जो समय लगता है, उसी के आधार पर distance का आकलन हम कर पाते हैं, यह computer, onboard computer हमें data के में प्रदर से करता है, अब कुछ advantages के बारे में बात कर लेते हैं, total station के, इसका सबसे बड़ा advantage है कि quick setup है, quick setup क्यों है, यह पहली बात तो इसमें laser plummet है, laser plummet मदद कर देता है, exactly stationed करने के लिए, foot screw से इसको easily measure कर सकते हैं, इसको easily हम level कर सकते हैं, क्योंकि onboard computer हमें LCD screen पर वो points क्यारफूली हमें देखने क्या शक्ता नहीं होती है, क्योंकि screen पर ही आता रहता है सारी चीजे, तो हम foot screw की मदद से, या leveling screw की मदद से हम उसको level कर लेते हैं, अपने total station को, तो leveling आसान हो जाती है, focusing भी आसान है, क्योंकि यहाँ पर जो हमें 30x zoom के साथ मिलता है, कई और भी advance हमारे पास total station है, तो उसमें focusing भी आसान है, और reading लेना तो बहुत आसान है, क्योंकि सीधे-सीधे reading हमारे LCD screen पर display होती है, सारे calculation computer कर रहा है, तो हमें बहुत जादा उसमें परेशान होने क्या वशक्ता नहीं पड़ती है, सीधे-सीधे हमें reading मिलती है, जो काफी हद तक accurate होती है, इसमें सबसे बेहतरीन बात है कि जो software होता है, total station का, उसके आधार पर, जो हमारे पास onboard computer या कह लिजे, microprocessor है, वो अगर आपने distance measure कर लिया, तो area भी बता देता है, देखे, अगर मालीजे station A से हम reading ले रहे हैं, ये कुछ 3-4 station है, मालीजे A, B, C, D और E, अगर ये 4 station है, हमने यहां से reading इसका लिया, इसका लिया, फिर इसका भी हमने ले लिया, ये सारे reading ले लिया, और हमें अगर चाहिए, इस पूरे, इन सभी points को connect करने, सभी stations को connect करने वाले line के बीच का area अगर हमें चाहिए, तो हम सीधे software की मदद से, ये पूरा area जो आएगा इसका, वो हम आ आसानी से, total station से calculate कर पाते हैं, उसके लिए हमें अलग से कोई calculation के आवशकता नहीं पढ़ती है, तो ये एक बहुत बड़ा फायदा है, कि कई सारे languages support करता है, तो जोरी नहीं, चुकि ये software based है, तो जिस भी area में हम इस्तमाल करने वाले हैं, उस area में हम उसके software के साथ calibration कर लें तो वो particular language भी ये पढ़ने लगेगा, या उसमें अपना data output देने लगेगा, या operations उस language में हो जाएंगे, इसमें चुकि LCD screen होती है, तो ये graphical view किसी भी सतह का देता है, इसमें कोई भी recording या calculation error नहीं होता, इसके बारे मैंने पहले भी चर्चा कर लिया है, कि सारे जो data को read करना ह है, और calculation करना है, वो on board computer करता है, जिसमें गलती होने की संभावना लगभग कम होती है, तो इसलिए जो इससे data मिलता है, उसमें human error के लिए काफी हद तक reduce हो जाती है, या eliminate हो जाती है, ये काफी accurate measurement देता है, और data हम किसी भी computer पे save कर पाते हैं, सुरक्षित या संरच्षित कर पाते हैं, कुछ disadvantages भी है, इसका हम बात कर लेते हैं, सबसे बड़ा disadvantage ये है कि बहुत महंगा होता है, अब हम साड़े तीन लाग से उपर ही अच्छा जो total station आता है, तो कह सकते हैं सबसे बड़ा इसका नुकसान यही है कि महंगा है, दूसरा एक थोड़ा सा drawback इसका disadvantage ये है क इसके लिए skilled surveyor की ज़रुवत होती है, चोकि ये operation थोड़ा सा tricky है, इसको आप less skilled या unskilled labor के साथ आप नहीं काम कर सकते हैं, surveyor के साथ काम नहीं कर सकते हैं, इसमें थोड़ी से training, initial training ज़रुवी होती है, तो training में भी खर्च involved हो जाता है, या कह लिजे जो skilled surveyor है, उसका आपक इसको cost भी ज़्यादा पड़ता है, तो एक नुक्सान इसका या भी है, कि skilled surveyor की ज़रुवत पड़ती है, और इसके handling को बहुत ही ध्यान से किया जाना चाहिए, मतलब इसको packing और ट्रांसपोर्ट करना, एक जगर दूसरे जगर ले जाना, फिर सका setup करना, फिर से इसको pack करक बहुत ही टेक्निक, बहुत ही tricky चीज है, तो इसलिए हमें इस पर ध्यान रखना पड़ता है, कि इसका handling बहुत ही proper तरीके से किया जाए, तो कुछ ये कह लिजे हमने totalization के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी कठा करी, इसी तरीके से हम कुछ GPS के बारे में भी जानकारी कठ कर लेते हैं, यहां पर एक चितर के माध्यम से हम बताएंगे, यह एक handheld GPS है, handheld GPS का मतलब क्या है, एक छोटा GPS device जिसको आप अपनी जेब में रख करके, सर्विक्षन के दौरान कहीं भी जा सकते हैं, वो इसे reading ले सकते हैं, GPS का full form है, global positioning system, जिसको short form में GPS कहते हैं, यह एक satellite based navigation system होता है, जिसमें लगभग 24 satellite अपने orbit में, orbit मतलब कक्षा होता है, जिसमें satellite move करती है, चकर कारती है, पृत्वी के, तो लगभग 24 satellite की मदद से, हमें इसमें data मिलता है, अभी हम आगे बात करेंगे, कि data किस रूप में मिलता है, कुल मिला करके idea यह है, कि जो GPS है, वो आपका latitude अच्छांस ओदेशांस के reference में आपको position के बारे में बताता है, तो कुल समझने के आवशकता यह है, कि जो हमारा GPS है, वो 24 satellite की मदद से, हमारा exact position, मतलब जिस वक्त हम इस GPS device को अपने हाथ में लिए होंगे, और reading ले रहे होंगे, तो यह satellite, कम सकंद तीन या चार satellite, जब तक range accurate नहीं आता, जैसे ही आप खुले आसमान के नीचे जाते हैं, तीन चार satellite के range में आप आ जाते हैं, और data आपको मिलने लगता है, अब देखिए, यह करता क्या satellite, कुछ signal को transmit करती है, जो हमारे पास, यह handheld GPS होता है, इसको receive करता है, और उसको process करता है, हमीं reading देता है, हमने जिसका चितर दिखा है, इसका जब line diagram आप देखेंगे, तो इसमें दो button है, zoom button आप इधर देख पा रहे है, zoom in, zoom out, इसके बाद operation end button है, यह thumb stick है, यहाँ पे दिख रही है, इस से left या right नेविगेट कर सकते हैं, जैसे आप mobile में करते हैं, mobile में आप तो touch screen है, तो आप finger से swipe कर लेते हैं, बट पहले screen को left या right अगर इधर देखना है, तो आप thumb से इसको इस दिखा में घुमाते थे, तो इस area का आपको चीजे और भी screen पे visible हो जाती थे, इसमें compass setting mark आता है, power button है, और page button है, कि आप page को इसके बीच में scroll कर सकते हैं, shift कर सकते हैं, तो यह handheld GPS का चितर है है, इसके बाद हम कुछ और चीजे समझेंगे, satellite के constellations के बारे में, देखें, यह अलग-अलग satellite है, अगर मैं इनका नाम दूँ, A, B, C, D, E, F, G, H, तो इस तरीके धेट साई satellite है, जो अलग-अलग अक्षा में घूम रही हैं, अब देखें, घूमते हुए क्या गरते हैं, यह signals कोई एक ground station होगा, जो इस signal satellite को दे रहा होगा, और satellite से जब हमारे पास कोई अगर माली जे प्रित्वी के इस कोने पर, हम यहां पर handheld GPS लिए हुए हैं, या कोई भी GPS device लिए हैं, तो इस satellite की मदद से, यह satellite, तीन-चार satellite जब इस पर signal आएंगे, तभी accurate reading यह दे पाएगा, और अमोमन किसी भी जगह पर आप खुले आस्मान के नीची जाते हैं, तो satellite के range में आही जाते हैं, तो जब इन सभी satellite के बीच से, जब यह reference data लेता है, तो यह जो हमारा screen होता है इसका, उस पर आपको latitude और longitude माली जे कि यह कुछ इस तरीके से आगया, 60 degree, 52 minute, 48 seconds, 50 degrees, कुछ इस तरीके से मैं एक random data लिख रहा हूँ, यह कॉमा है, 40 minute, माली जे 32 seconds, तो यह क्या है हमारे पास अच्छांस हो देशांस में इस पर reading आ जाती है, इसी तरीके से अगर माली जे सर्वेक्षण करना है, अगर कोई यह plot इस तरीके से आपका पढ़ा है, कोई छोटा plot होगा, त फिर आप total station के मदद से बना सकते हैं, अगर बहुत बड़ा area है, तो आप क्या करेंगे, A, B, C, D जो stations है, सभी का आप अक्छांस और देशांस, मतलब सभी का latitude और longitude note कर लेंगे, माली जे यह xy था, x1, y1, x2, y2, इसी तरीके से x3, y3, यह जब आप note कर लेंगे, तो आपक चाहेंगे और अपना इसका boundary करना चाहेंगे उस particular area का, तो आप आसानी से इसको कर पाएंगे, समझ पाएंगे किसकी मतल से, handheld GPS की बदद से आप उस पर घूमते रहेंगे, यहां पर आपको reading मिल जाएगी, आपके ठीक जो device है, उसके नीचे जो station है, वो ही आपका desired stations है, इसम तरीके से फिर उपर घूमने लगा है, वहीं longitudes की बात करते हैं, तो आप देखें, यह longitudes है, अब यह reading आती है, कैसे आती है, माल लेते हैं, कि यह कुछ इस तरीके से longitude है, east की तरफ, और यह latitude है, हम यहां पर खड़े हैं, तो यह coordinate में ही reading आती है, हमारे device पर, आप देखें एक ground control segment है, जो जमीन से ही satellite को signal भेज रहा है, और यह satellites क्या कर रहे हैं, देखें, यहां पर इस हमें, चार satellite range में हैं, तो इन चारो satellite ने जब इसके पास, इस वेक्ती के पास, handled GPS पर signal डाला, तब इसको coordinate system, मतला X और Y, latitude और longitude के रूप में, इसको reading मिल जाती है, जिस से उस उ अरधारन हो पाता है, इसके applications क्या है, marine system में, यानि कि समुद्र में इसका इसका इस्तमाल होता है, जहां reference बहुत कम मिलता है, airplanes में इसके साथ, visually impaired यानि के जो दृष्टि बाधित लोग है, वो भी GPS की मदद से, चूकि यह voice command भी भेजता है, तो उससे मदद लेते हैं, agriculture में, mapping में और engineering equipments को control करने में GPS का मदद लिया जाता है, advantage क्या-क्या है GPS का देखिए, यह three-dimensional information होता है, इसमें height भी हमें पता चलती है, weather independent है, बारिस हो रही है, धुन्द है, कोहरा है, कोई फरक नहीं पड़ता है, क्योंकि satellite से linked है, तो satellite signal आ रहे हैं, तो आपका काम चलता रहेगा day-night operation है, कोई फरक नहीं, आप दिन में अपना सर्वेक्शन कर रहे हैं, रात में कर रहे हैं, rapid data operation है, less labor है, और इसमें less skill की भी जरुवत होती है, क्योंकि